नमस्कार, mission gyan से मैं आशुतोष राजस्थान सरकार और vedanta के सीएसआर इनिशिएटिव E-KAKSHA में आपका स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं अगले सांद्रता पद मोलरता के बारे में, जिसे बोला जाता है मोलारिटी। मोलारिटी या फिर मोलरता क्या होती है, आइए उसकी बात करते हैं। यदि मोलरता की बात करें तो बात को ध्यान रखिएगा, एकांक आयतन में, एकांक आयतन में यानी कि एकांक आयतन में विलेय के मोल की संख्या ही क्या कहलाएगी, मोलरता कहलाएगी। यानी कि यदि मैं वॉल्यूम को वन कर दूं, यानी कि यदि मैं वॉल्यूम को या फिर आयतन को वन कर देता हूं, तो वहां पे जो विलेय के मोल की संख्या रहेगी वही क्या होगी भाई मेरे, मोलरता होगी या फिर मोलारिटी होगी। यदि फॉर्मूला देखना चाहें तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, तो आप देखेंगे मोलरता बराबर होगा विलेय के मोल बटे विलेय के मोल बटे विलयन का आयतन। और विलयन का आयतन किसमें लिखना है आपको, विलयन का आयतन होगा किसमें भाई मेरे, लीटर में ये आयतन होगा। ठीक है जी। तो आप एक बात यहाँ पे देखो, परिभाषा पे गौर कीजिएगा। परिभाषा में क्या लिखा हुआ है, विलयन के एकांक आयतन में, यानी कि जो आयतन है, जो ये आयतन है उसको यदि मैं वन कर देता हूं, यदि आयतन को मैं वन कर देता हूं तो वहां पे क्या होगा कि जो मोलरता रहेगा यानी कि कैपिटल एम जो रहेगा वो किसके बराबर हो जाएगा, तो आप बोलेंगे सर विलेय के मोल, जिसे हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। यानी कि मोलरता विलेय के मोल के कब बराबर होगी, जब जो विलयन का आयतन रहेगा वो क्या होगा, इकाई आयतन रहेगा, यानी कि एकांक आयतन रहेगा। और जो आयतन है वो किसमें लिया गया है यहाँ पे, लीटर में। लेकिन मन में आप क्या है कि नहीं सर हम तो एमएल में यहाँ पे लेना चाहते हैं। ठीक है जी। तो आप एक काम करो, यदि आप यहाँ पे आयतन एमएल में लिखना चाहते हैं तो आप एक काम कीजिए, इसको एक हज़ार से गुणा ऊपर और कर दीजिए। ठीक है जी। क्या बोला मैंने, यदि आपके मन में आ रहा है कि हम इसे एमएल में लिखना चाहते हैं तो एमएल में लिखने का तरीका क्या रहेगा, तो आप क्या करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे तो एमएल ही लिखो। ठीक है जी। आप एक काम करो कि जो एक हज़ार रहेगा ना उसको यहाँ पे गुणा कर दो ऊपर वाली साइड पे। ठीक है जी। लीटर को उसमें चेंज करना है हमें, किसमें, एमएल में यहाँ पे चेंज करना है। अब मान लीजिए कभी आपके सामने कोई कुछ चीज़ लिखी रहती है, मान लीजिए यही लिखा हुआ है फोर एम आपके सामने लिखा हुआ है, फोर एम आपके सामने लिखा हुआ है। अब फोर एम बोलने में तो सीधा सीधा लग रहा है, लेकिन इसके मायने क्या होंगे, इसके मीनिंग क्या होंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। यदि फोर एम लिखा हुआ है तो इसका मतलब रहेगा कि चार मोल विलेय के उपस्थित हैं। ध्यान दीजिएगा, चार मोल विलेय के उपस्थित है एक लीटर विलयन में। क्या बताया मैंने, चार मोल विलेय के उपस्थित हैं एक लीटर विलयन में। यानी कि मोलरता क्या होती है, विलेय के मोलों की संख्या दर्शाती है किसमें, विलयन में। यानी कि विलेय में, विलयन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या क्या दर्शाएगी भाई, यहाँ पे मोलरता दर्शाएगी। आपको ये बात ध्यान रखनी है, ठीक है जी। तो पहली तो हमने परिभाषा देखी, उसके बाद में उसका फॉर्मूला देखा। फॉर्मूले में जो नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है वो किसमें आयतन यहाँ पे लीटर में है। यदि एमएल में मुझे चेंज करना है तो एक हज़ार से ऊपर मुझे गुणा करना पड़ेगा। और मैंने सिग्निफिकेंस जाना कि चार एम यदि लिखा हुआ है तो उसका मतलब क्या रहता है, कभी आपके एग्जाम में आ जाए दो एम, ठीक है जी, तो घबराना नहीं है, तो घबराना नहीं है। क्यों? क्योंकि दो एम का मतलब है कि वहां पे वॉल्यूम जो है वो क्या है, एक लीटर है, और जो नंबर ऑफ मोल है यानी कि मोल की जो संख्या है वो कितनी है, दो है। यानी कि विलेय के मोल कितने हैं भाई मेरे, दो है। यदि तीन एम लिखा हुआ है तो कितने हैं वहां पे, तीन है। यानी कि ये सिग्निफिकेंस है, ये सांद्रता पद है जो आपको ध्यान रखना है। यदि इनके मीनिंग आपको पता है तो आप क्वेश्चन को काफी अच्छे तरीके से कर पाएंगे, ठीक है जी। तो ये था क्या मोलरता। अगली क्लास में पढ़ेंगे मोलरता या फिर मोलालिटी के बारे में। तो जुड़े रहिए mission gyan के साथ में। धन्यवाद।